हेलो फ्रेंड्स, मैं Kishan Kumar Rout, मैं आपको मेरे यूट्यूब चैनल the banking aspirant में स्वागत करता हूं। और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट अच्छा लगे तो। तो अभी मैं SBI CLERK का प्रीलिम्स का एग्जाम देके आया और पहले बात तो बोलूँ मेरा फर्स्ट शिफ्ट था, फर्स्ट डे फर्स्ट शो, अभी जो आठ बजे तक शिफ्ट था उसमें। और जब एग्जाम स्टार्ट हुआ तो मुझे भाई अलग ही लेवल का झटका लगा पूरा, पैनिक अटैक बोल सकते हैं, क्योंकि <laughs> पहले रीजनिंग आया था ना कि इंग्लिश, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि इंग्लिश ही आएगा, क्योंकि हम लोग इतना मॉक्स दे रहे हैं, हमेशा इंग्लिश ही पहले आता है, तो मैं रीजनिंग बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। तो जब मैंने क्लिक किया तो वहाँ पे उड़िया में क्वेश्चन आ गया, ठीक है, लिख, लिखता है ना उड़िया, इंग्लिश और उड़िया दोनों में आता है, तो मैंने उड़िया चूज़ किया था क्योंकि मैं उड़ीसा से बिलोंग करता हूँ। तो आ, मैंने देखा साला इंग्लिश में भी उड़िया क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, क्योंकि इंग्लिश में मोस्टली इंग्लिश क्वेश्चन आता है ना, थोड़ी ना थोड़ी ना उसको वो रीजनल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके देंगे। लेकिन जब क्वेश्चन पढ़ा उसमें था नंबर्स थे, वो जो रीजनिंग का जो क्वेश्चन था हमारा ऑड नंबर और इवेंट नंबर में कुछ ऐड करने, दो सब्ट्रैक्ट करने के लिए और एक ऐड करने के लिए, वो वाला क्वेश्चन। तो मुझे लगा ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। तो उसके बाद जब देखा ना तब जाकर पता चला कि रीजनिंग का क्वेश्चन है, जब ऊपर जो देता है कि पेपर वन रीजनिंग, तो उसके बाद उसमें मेरा एक मिनट चला गया पैनिक में, और वो वाला क्वेश्चन भी मैंने अटेम्प्ट किया, लेकिन उसमें मैंने शायद तीस मिनट तीस सेकंड चला गया और मैं उसको कर नहीं पाया, ठीक है, आंसर मेरा नहीं निकला ठीक से, तो मैंने उसको छोड़ दिया। तो 1.5 मिनट मेरा ऐसे ही चला गया। तो उसके बाद मैंने रीजनिंग अटेम्प्ट किया, लेकिन thank thank God मैंने रीजनिंग में हो गया मेरा थर्टी वन अटेम्प्ट हो गए। खाली वो जो ये जो एक पहला वाला क्वेश्चन छोड़ा था उसको ये वाला छोड़ा, और एक जो पजल था अनसर्टन नंबर ऑफ पीपल उसको छोड़ा, उसमें शायद तीन क्वेश्चन थे। और बाकी क्वेश्चन की बात करें तो इनइक्वालिटी आया था, ईजी थे, सिलॉक्स आया था वो भी ईजी थे, और पजल आया था सिटिंग अरेंजमेंट, एक सर्कुलर बेस्ड पजल था, सात जन बैठे थे उसमें, और two row two row sitting arrangement आया था, वो भी ईजी था पूरा। आ, तो दो पजल बन गए यहाँ से, और एक टेबुलर पजल आया था, और जो बिल्डिंग स्टोरी वाला सात जन एक बिल्डिंग में रहते हैं वो वाला पजल आया था, बस इतना ही था। और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज था, और मिसलेनियस कुछ थे एक दो, जैसे कि जो हमारा प्यार वाला हो, और बस वैसे ही क्वेश्चन थे। और मैंने रीजनिंग में थर्टी वन अटेम्प्ट कर दिया, और पहली बार मैं किसी एग्जाम में थर्टी वन अटेम्प्ट किया हूँ रीजनिंग में, क्योंकि मेरे मॉक्स में भी सत्ताईस अट्ठाईस अटेम्प्ट हो, होते थे रीजनिंग में, एक ढाई मिनट ढाई मिनट वेस्ट होके भी। तो उसके बाद आ गया क्वांट, तो क्वांट में मैंने ट्वेंटी फोर अटेम्प्ट किए। मुझे क्वांट का क्वेश्चन मुझे थोड़ा टफ लगा, जैसे कि रॉन्ग नंबर सीरीज मैंने ट्वेंटी फोर अटेम्प्ट किए, लेकिन मुझे लगता है कि शायद कम है, क्योंकि अगर मैं रॉन्ग नंबर सीरीज में मैंने दो मिनट वेस्ट किए, एक भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया, ठीक है, दो मिनट दो मिनट मैंने क्वेश्चन उसको देखने में टाइम लगाया, क्योंकि शायद बन सकता था कोई अगर एक तो, लेकिन एक भी नहीं बना। मुझे कुछ दिमाग में घुसा भी नहीं, क्योंकि मैं मेरा ऐसा रहता है कि रॉन्ग नंबर में दिमाग में ही सोच लेता हूँ कि रॉन्ग नंबर हार्ड है, तो इसलिए मैं शायद मुझे लगा कि इसलिए शायद मैं नहीं बना पाया, लेकिन उसमें भी ईजी होंगे, लेकिन मैंने ठीक से अटेम्प्ट ही नहीं किया। और बाकी ट्वेंटी फोर अटेम्प्ट थे, और अरिथमेटिक के क्वेश्चन बहुत ईजी थे, ईजी क्वेश्चन थे अरिथमेटिक, वन लाइनर आप मतलब चालीस तीस चालीस सेकंड में उसको बना दोगे अरिथमेटिक का। और और एक डीआई एक ही आया था, वो भी पूरा डाटा सब दिया है दिया ही हुआ था, आपको कुछ निकालना नहीं है डाटा, पूरा टेबुलर बेस्ड डीआई था, ईजी था, कैलकुलेटिव एक एक पार्ट पे थोड़ा था, लेकिन फिर भी वो भी बन जाएगा ईजिली। और अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चन आए, अप्रोक्सीमेशन नहीं सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन आए थे, पंद्रह क्वेश्चन आए थे सिंप्लीफिकेशन सिंप्लीफिकेशन के साथ, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं आया था। और बस इतना ही था। और क्वाड्रेटिक की कुछ मतलब सिंप्लीफिकेशन ही शायद पंद्रह क्वेश्चन थे अराउंड, वो भी थोड़े मतलब एक एक थोड़ा थोड़ा कैलकुलेटिव था और एक डायरेक्ट क्वेश्चन थे सिंप्लीफिकेशन के, तो ट्वेंटी फोर अटेम्प्ट बने। मुझे लगता है कि बाकी स्टूडेंट जो भी हैं जो बहुत प्रिपरेशन करते हैं उनका शायद मैथमेटिक्स में वो लोग ज़्यादा अटेम्प्ट किए होंगे, twenty seven twenty eight minimum तो कर ही होंगे। मेरा रीजनिंग मैथमेटिक्स हमेशा अटेम्प्ट कम ही रहता है, तो twenty four I take that as a good attempt, not good attempt but average बोलूँगा तो सही रहेगा। और उसके बाद इंग्लिश की बात करते हैं। इंग्लिश में मैंने थर्टी अटेम्प्ट किए हैं और अगर मतलब एक्यूरेसी की बात करूँ तो बस मेरा रहता है, मैं हमेशा इंग्लिश में हमेशा ज़्यादा अटेम्प्ट ही करता हूँ। मैंने ibps clerk में ट्वेंटी नाइन अटेम्प्ट किए थे, मेरा around twenty seven point seven five आया था, और ibps po में मैंने ट्वेंटी सेवन अटेम्प्ट किए थे और मेरा भी twenty point twenty point seven five आया था। तो इंग्लिश में मेरा ऐसा एक्यूरेसी रहता है। अगर इस हिसाब से चलूँ तो sbi clerk में अगर तीस किया हो तो अगर सत्ताईस अट्ठाईस आ जाए तो छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस आ जाए तो काफ़ी है। और बस इतना ही था। इंग्लिश में आरसी था, आरसी और पैराजम्बल था। पैराजम्बल का क्वेश्चन ईजी था। पैराजम्बल का अगर सीक्वेंस बोलूँ तो उसका होगा शायद B D E A C, B D B D E A C, ये था पैराजम्बल का सीक्वेंस। ईजी था, मुझे नहीं लगता कि और कुछ होगा। अगर अगर ये गलत है B D E A C तो शायद मेरा पाँच नंबर आप काट दीजिए यहाँ पे। और बाकी फिलर्स क्वेश्चन थे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन थे, बहुत ईजी क्वेश्चन थे फिलर्स के। वर्ड शॉपिंग का क्वेश्चन था, हाँ रीअरेंजमेंट, वर्ड रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन था, पांच क्वेश्चन थे उसमें से। और ग्रामर का क्वेश्चन आया था जो कि आपको निकालना होगा कि which is which one is wrong, तो चार सेंटेंस पार्ट करके जो दिया था। तो उसमें शायद रीजनिंग के रीजनिंग बोला हूँ, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में मुझे लगता है कि शायद एक के ऊपर डाउट है, क्योंकि मैंने पहले ट्वेंटी सेवन अटेम्प्ट किए थे, उसके बाद तीन छोड़े थे, लेकिन उसका टाइम भी बहुत बचा था, मैंने सोचा चलो कर देते हैं। और एक जो ग्रामर का जो क्वेश्चन था pick out the wrong one, उसमें एक था होगा होगा कि जो टाइम वाला जो he showed up at the office, उसमें सो था ना, तो मैंने मुझे लगा कि शायद वो सोड होगा, तो वो वाला मैंने पिक किया है, सोड वाला, सो सोड वाला। और एक होगा जो then we can go together to shopping, उसमें कूड दिया था, मुझे लगा कि क्या होगा, क्योंकि मुझे लगा ऐसा, क्योंकि उसने बोला था कि when I would return then we can we could, मुझे लगता है कि नहीं होगा क्योंकि वो स्टेटमेंट दे रहा है ना कि आजमसन कुछ ले रहा है कैसा, तो मुझे लगा कि क्या होगा, we can go to shopping together, तो इसलिए मैंने उसको ये दोनों चूज़ किया। बाकी तो सब ईजी था, रॉन्ग जो चूज़ करने वाला जो था। तो बस यही था मेरा thirty one twenty four that is eight fifty five and English में थर्टी अटेम्प्ट्स और एट्टी फाइव अटेम्प्ट्स किए हैं मैंने। मैं उड़ीसा से बिलोंग करता हूँ। अगर कटअप के बारे में बात करूँ तो अभी नहीं बोल सकता कुछ, क्योंकि ये पहला ही शिफ्ट है, बाकी शिफ्ट में कैसे क्वेश्चन आएंगे, कैसा लेवल रहेगा क्वेश्चन का, तो इसके बारे में हमको कोई आइडिया नहीं है। अगर मैं उड़ीसा की बात करूँ तो उड़ीसा में लास्ट ईयर कटअप था एटी टू के अराउंड कटअप था, और उड़ीसा में कटअप बहुत हाई जाता है, ठीक है। लास्ट ईयर वैकेंसीज भी कम थे, थर्टी वन वैकेंसीज थे जनरल के, लेकिन इस बार जनरल में सिक्सटी नाइन वैकेंसीज हैं, तो शायद कटअप कुछ नीचे आ सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि S B I I B P S P O में कटअप ज़्यादा कम नहीं हुआ था। और मेरे खुद की एक्यूरेसी की बात करूँ तो ibps po में मैंने एक्यूरेसी में हक दिया था पूरा, सिक्सटी फाइव अटेम्प्ट किए थे, मेरा स्कोर आया था कितना फिफ्टी टू पॉइंट फाइव के अराउंड ऐसा कुछ। लेकिन ibps clerk में ठीक ठाक एक्यूरेसी था, मैंने एट्टी सेवन अटेम्प्ट किए थे, मेरा एट्टी थ्री पॉइंट फाइव आया था। लेकिन इसमें देखते हैं क्या एट्टी फाइव अटेम्प्ट में पता नहीं कितना आ जाएगा। अगर कटअप क्लियर होगा कि ना होगा मुझे इससे ज़्यादा कुछ मैटर नहीं करता, क्योंकि मैं ये सोचता हूँ कि क्लर्क लेवल का एग्जाम बहुत ही मतलब लक फैक्टर बहुत काम करता है, क्योंकि पता नहीं नॉर्मलाइजेशन में आड़ होगा कि नेगेटिव होगा मार्क्स, तो ये बहुत ही बड़ा फैक्टर है। मतलब मैं मैं खुद क्लर्क लेवल के एग्जाम को लॉटरी लेके चलता हूँ, मतलब अगर हो गया तो अच्छा है, अगर नहीं हुआ तो मैं एटलीस्ट अगर मेरा 80 से 82 स्कोर आ गया तो then I will be satisfied. मैं इसको एक एज ए सक्सेस लेके जाऊँगा, अगर मेरा प्रीलिम्स क्लियर हो या ना हो, लेकिन अगर मेरा 80 से 82 मार्क्स आ गए तो आ, मैं इसको एक बड़ा सक्सेस लेके अपने मतलब जो भी आगे एग्जाम है उसको दूंगा, ठीक है। और आप लोगों का एग्जाम कैसा गया, आप लोग पेपर में कैसे किए और आप लोगों का शौक कैसा लगा, आप लोगों का शौक लगा क्या मेरे जैसा? क्योंकि मैं तो सच्ची बताऊं, मेरा पहले एक मिनट पूरा पैनिक में चला गया, डर लगा कि डर नहीं लगा, बहुत सारे दिमाग बात सोच मतलब माइंड में आ गए कि शायद मैंने इंग्लिश पॉइंट स्किप कर दिया क्या, तो ऐसा कुछ बात आ गई पहले पहले, क्योंकि हम लोग जिस चीज़ से अक्वेंटेड नहीं होते डेली, तो जब हमको पहले बार वो चीज़ इंट्रोड्यूस होता है तो शायद एक दो मिनट के लिए ऐसा होता है। आप लोगों का कैसा रिएक्शन था आप जरूर कमेंट में बताएगा, ठीक है। और आपके अटेम्प्ट्स और आप बस इतना ही। अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो शायद थोड़ा लंबा हो गया है लेकिन बोल दिया बहुत सारा चीज़। और बस अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट भी अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और आपको ibps po का मेंस जितना भी जिनका भी है उसके लिए ऑल द बेस्ट. और 19 को भी एग्जाम है, 25 को भी एग्जाम है, कल भी एग्जाम है, तो sbi CLERK का आप लोगों को भी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। बस प्रिपेयर होकर जाइए अच्छे से। And thank you for watching and जय जगन्नाथ, धन्यवाद।